So hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी को दोस्तों Namo Buddhay, jay bhim। मैं हूं आपका दोस्त मिथिलेश और आपने देखने शुरू कर चुके हैं MG Vlogs। दोस्तों आज मैं आपके साथ एक खुशखबरी शेयर करने वाला हूं। मैं आपको लेकर आया हूं nagpur से 30 किलोमीटर दूर उमरेड रोड पर मौजा और ऊटी इस गांव में, जहां पर 300 एकड़ में बाबा साहब और ramai से रिलेटेड, भगवान बुद्ध से रिलेटेड बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बनने वाले हैं। पहला प्रोजेक्ट मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया, जो आपको मूर्ति दिख रही है लुम्बिनी पार्क हमने देखा, और आज आपको दिखाऊंगा mata ramai park। आप देख सकते हैं भगवान बुद्ध की ये महापरिनिर्वाण में काफ़ी सुंदर मूर्ति हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसकी हाइट कम से कम 50 फीट के ऊपर होगी। और ये यहाँ पे रखे हुए हैं क्योंकि ramai पार्क में इसको असेंबल करने वाले हैं। और ये रहा mata ramai park। जी हाँ, 5 एकड़ का ये प्रोजेक्ट है और ये प्रोजेक्ट किसी गवर्नमेंट का नहीं है, ये एक पर्सनल व्यक्ति का है, सचिन गजबे जिनका नाम है, उन्होंने ये योजना बनाई है। तो ये हम पूरा एक्सप्लोर करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, बीच में इसकी बिल्कुल मत करना। चलो शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों। तो जैसे कि हम देख सकते हैं, जैसे हम एंट्री लेंगे हमें ये तोप का गोला देखता है, थोड़ा सा पुरातत्वक लगना चाहिए, थोड़ा सा रोमांच होना चाहिए, इसलिए इन्होंने ये तोप का गोला लगाया है। हाथी, buddhism में हाथी का काफ़ी महत्व है दोस्तों, इसलिए इन्होंने एंट्री गेट पे ही हाथी लगाया है। जो लोहे का गेट बनाया है इसमें अशोक चक्र हमें देखने को मिलते हैं। और अभी हम चलते हैं अंदर, अंदर में काम शुरू है दोस्तों। ये सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ है अपने चैनल पर। अगर आप nagpur और nagpur के आसपास के या विदर्भ के रहने वाले हो तो आपके लिए ये काफ़ी अद्भुत प्रोजेक्ट है दोस्तों। जैसे ही हम एंट्री करते हैं आपको ये देख सकते हैं, ये ऐसे पिलर्स लगाए गए हैं। गौर से देखोगे आप तो ये पिलर्स नहीं है, मेन बत्ती जैसा उसका डिज़ाइन बनाया गया है, देख सकते हैं आप। और यहाँ पे देख सकते हैं कल से ही इसका काम शुरू हुआ है। जो भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ लगना था उसका काम जो है वो इतने दिनों से रुका हुआ था क्योंकि मूर्तियाँ आने की थी। अब मूर्तियाँ आ गई है तो काम शुरू हो चुका है। जैस, जिस तरह से आप इसका आर्किटेक्चर देख रहे हैं, थोड़ा सा किले, किला जैसा रहता है ना, पुरातन किला, उस तरह का इसका आर्किटेक्चर बनाने की कोशिश की है। एंट्री करते बराबर हमें बीच में सुंदर सा फाउंटेन देखने को मिलता है। ये फाउंटेन अभी थोड़ा सा मेसअप है क्योंकि काम शुरू है ना यहाँ पे, तो आगे बढ़ते हैं। और ये जो है देख सकते हैं आप, यहाँ से भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ अलग-अलग मुद्राओं में और कुछ-कुछ सेम सेम मुद्राओं में भी लगना शुरू है। देख सकते हैं यहाँ पे आप वर्कर देख सकते हैं। और ये मेन बत्तियाँ, यहाँ पे पूरा ये गार्डनिंग रहेगा, जहाँ से हम चल रहे हैं यहाँ भी गार्डन रहेगा, यहाँ भी गार्डन बनेगा। काफ़ी बनने के बाद ये काफ़ी अद्भुत और काफ़ी अच्छा रहेगा बच्चों के खेलने के लिए, फैमिलीज़ के घूमने फिरने के लिए काफ़ी अच्छा व्यवस्था करेंगे। यहाँ पे खाने पीने की व्यवस्था रहेगी, सब कुछ रहेगा। मतलब अगर आप यहाँ पे आओगे तो आपका दिन बन जाएगा। आप लुम्बिनी पार्क जाएंगे, आप रमाबाई पार्क में आओगे और फिर हम जाएंगे चौदार तड़े, मतलब तीन जगह हम एक जगह एक साथ घूम सकते हैं यहाँ पे आने के बाद, उमरेड रोड पे आने के बाद।
तो देख सकते हैं आप यहाँ पे काम शुरू है मूर्ति असेंबल करने का, मूर्ति स्थापित कर रहे हैं यहाँ पे दोस्तों। आइए यहाँ पे देख सकते हैं एक जैसे मुद्रा में मूर्तियाँ हैं यहाँ पे, और इन ये मूर्तियाँ रखी है lumbini buddha vihar में, वो भी मैंने आपको दिखाया था पिछले वीडियो में। और यहाँ पर बाबा साहब की भी मूर्ति लगने वाली है बैठी पोजीशन में, और काफ़ी कुछ होने वाला है। यहाँ पे भी देख सकते हैं, मेरे ख्याल से यहाँ पे माता रमाई की एक बड़ी भव्य मूर्ति लगाएंगे, जो हमने मैंने आपको दिखाई थी, पन्नी में रखी है लुम्बिनी जो बुद्ध विहार है वहाँ पे। अगर आपने नहीं देखा होगा वीडियो तो आप आई बटन पे जाके या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर इस वीडियो के पीछे में जाके देख सकते हैं दोस्तों। ज़बरदस्त नज़ारा है, पूरा हर तरफ मेसअप है। मतलब जितना मैं आपको अभी बताना के लिए उत्सुक हूँ वो आपको देख के या वैसा लग नहीं रहा होगा, लेकिन जब ये बन के तैयार हो जाएगा ना तो आप भी बोलोगे वाह भाई क्या बता दिया, क्या न्यूज़ दे दी है। काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। और इधर भी सेम ऐसी ही मूर्तियाँ लगेंगी दोस्तों। आइए आपको दिखाते हैं। ये संपूर्ण प्रोजेक्ट जो है वो पाँच एकड़ का है। जब बन जाएगा तो ऐसी झाड़ी झुड़पी नहीं लगेगी, यहाँ पे बड़े बड़े नारियल के पेड़ लगेंगे, यहाँ पे गार्डनिंग की जाएगी, लोगों के बैठने वगैरह की व्यवस्था रहेगी, खाने पीने की व्यवस्था रहेगी, फूड कोर्ट भी हो सकता है यहाँ पे। आप पिकनिक की तरह आइए और यहाँ पे तीनों जगह अच्छे से एक्सप्लोर करिए, इंजॉय करिए। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं इस साइड में। इस साइड में आपको दिखाता हूँ जो बाहर में हमने भगवान बुद्ध की मूर्ति दिखी है महापरिनिर्वाण की, और जो रमाई की मूर्ति दिखाया था, बाबा साहब की मूर्ति दिखाया था, तो वो सब भी यहाँ लगने वाले हैं। लेकिन जो महापरिनिर्वाण की जो मूर्ति है वो भगवान बुद्ध की यहाँ पे देखिए, ये चबूतरा बनाना शुरू है और यहाँ पर वो मूर्ति लगेगी। और यहाँ पर देख सकते हैं आप ये शेर भी ला के रखे हैं, इन इनको कहाँ लगाएंगे वो पता नहीं, इसका अभी काम शुरू है, लगता है सीमेंट में बनना शुरू है। ये देख सकते हैं इस चबूतरे पर वो मूर्ति लगेगी। मतलब आप रमाई पार्क में आओगे, आप एडवेंचर करोगे, यहाँ पे एडवेंचर की भी व्यवस्था करने वाले हैं, बच्चों के खेलने की व्यवस्था होने वाली है, फैमिली के लिए रहने, खान पान, फूड कोर्ट बनने वाला है। मतलब पूरा फुल पैकेज आपको यहाँ मिलेगा और आप उसके साथ साथ भगवान बुद्ध को यहाँ पे अभिवादन भी कर सकते हैं। तो इतना सब कुछ फैसिलिटी यहाँ पे रहेगा। मेरे ख्याल से झूले वगैरह भी लगने वाले हैं, जो रोप वगैरह लगते हैं खेलने कूदने वाला, मतलब जो बच्चे आएंगे तो खेलने कूदने की भी व्यवस्था यहाँ पे रहेगी दोस्तों। तो I hope दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। तो ये और जितने भी आपके buddhisht फ्रेंड्स है, फैमिली है, उन सबसे शेयर करिए तो और उन्हें भी पता चले इस जगह के बारे में। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।